इंडिया और Sri Lanka के बीच खेला गया पहला टेस्ट मैच तीसरे दिन ही समाप्त हो गया। Team India ने एक पारी और दो सौ बाईस रन से Sri Lanka को हरा दिया। Team India ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी की थी। टीम के लिए Ravindra Jadeja ने सबसे ज्यादा एक सौ पचहत्तर रन की पारी खेली थी। उनके साथ ऋषभ पंत ने छियानवे और आर अश्विन ने इकसठ रन बनाए। टीम ने आठ विकेट पर पाँच सौ चौहत्तर रन बनाकर पारी को घोषित किया। पाँच सौ चौहत्तर के लक्ष्य का पीछा करने उतरी श्रीलंकाई टीम की शुरुआत ठीक ठाक हुई, लेकिन फिर टीम ने तेजी से विकेट गंवाए। टीम के लिए ऊपरी क्रम के बल्लेबाजों के अलावा किसी ने भी दस रन का आंकड़ा पार नहीं किया। छठवें नंबर पर चरित असलंका ने पांच चौकों की मदद से उनतीस रन की पारी जरूर खेली। उनके अलावा दिमुथ करुणारत्ने अट्ठाईस, लाहिरू थिरिमाने सत्रह, पाथम निसंका इकसठ और एंजेलो मैथ्यूज ने बाईस रन की पारी खेली। श्रीलंकाई टीम की पहली पारी एक सौ चौहत्तर रन पर ही सिमट गई। मैच में चार सौ रन से पीछे श्रीलंकाई टीम ऑल आउट होने के बाद फॉलो ऑन के लिए आई और दूसरी पारी में एक सौ अठहत्तर रन पर ऑल आउट हो गई। दूसरी पारी में टीम के लिए निरोशन डिकवेला ने not out इक्यावन, धनंजय डिसिल्वा ने तीस, एंजेलो मैथ्यूज ने अट्ठाईस रन बनाए। भारतीय टीम के लिए दोनों पारियों में Ravindra Jadeja ने नौ, अश्विन ने छह और मोहम्मद शमी ने तीन विकेट निकाले। मैच के बाद Rohit Sharma अपने गेंदबाजों से खूब खुश दिखे। गेंदबाजों और अपनी कप्तानी करियर पर बात करते हुए उन्होंने कहा, ये करियर के लिए एक अच्छी शुरुआत है। मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये उस तरह का टेस्ट होगा जो तीन दिन में खत्म हो जाएगा। स्पिनर्स और तेज गेंदबाजों की मदद के साथ ये बल्लेबाजों के लिए एक अच्छी पिच थी। हमारे गेंदबाजों को श्रेय जिन्होंने एक साथ गेंदबाजी की और दबाव बनाया। हम जानते थे कि ये एक तेज आउटफील्ड है और यदि आप टिक जाते हैं तो रन आना आसान होगा। हमने सुनिश्चित किया कि हम दोनों छोर से दबाव बनाएं। टीम व्यक्तिगत प्रदर्शन और बॉलिंग ऑप्शन पर बात करते हुए रोहित ने कहा, भारतीय क्रिकेट के लिए अच्छे संकेत, ढेर सारा प्रदर्शन, विराट के लिए ऐतिहासिक टेस्ट मैच और यहां आकर सबसे पहले टेस्ट जीतना चाहते थे। इतने अच्छे व्यक्तिगत प्रदर्शन को देखकर खुशी हुई। इसके लिए ज्यादा विचार नहीं किया गया। ये हमारे पास मौजूद गेंदबाजी ऑप्शन का अधिकतम लाभ उठाने के बारे में था और हम अन्य विकल्प भी रखना चाहते थे। हम सुनिश्चित करना चाहते थे कि उसे जयंत यादव को भी कुछ ओवर मिले। इस मैच के player of the match Ravindra Jadeja का जिक्र करते हुए रोहित बोले, इस मैच के हाईलाइट जडेजा थे। एक सवाल था कि पारी घोषित की जाए या नहीं। हालांकि ये टीम का फैसला होता है, लेकिन जडेजा ने पारी घोषित करने की सलाह दी, जो दिखाता है कि वो कितने निस्वार्थ खिलाड़ी हैं। आखिर में रोहित ने Sri Lanka के खिलाफ खेले जाने वाले दूसरे टेस्ट मैच की भी बात की। उन्होंने कहा, ये घर पर हमारा दूसरा पिंक बॉल टेस्ट मैच होगा और इसे हम में से बहुत से लोगों ने नहीं खेला है। ये एक चुनौती होगी। देखते हैं कि हम किस तरह की पिच पर खेलेंगे और फिर उसे उसी तरह से आगे लेकर जाएंगे। आपको बता दें कि भारत और Sri Lanka के बीच दूसरा मैच बारह मार्च से बेंगलुरु में खेला जाएगा। इस वीडियो में बस इतना ही। मैं हूं गरिमा। स्पोर्ट्स से जुड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।